नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल PKGURUJee में। आज के अपने इस वीडियो में हम विज्ञान से संबंधित कुछ प्रश्नों की बात करेंगे। तो जिन प्रश्नों की हम यहाँ बात करेंगे चलिए उनको देख लेते हैं। तो इसमें जो सबसे पहला हमारा प्रश्न है कि संवहन द्वारा ऊष्मा का स्थानांतरण किसमें हो सकता है। ठीक है, ऊष्मा का स्थानांतरण होना है और किसके द्वारा होना है, संवहन के द्वारा होना है। यह किसमें हो सकता है यह हमें बताना है। ऑप्शन ए ठोस एवं द्रव में, ऑप्शन बी ठोस एवं निर्वात में, ऑप्शन सी गैस एवं द्रव में और ऑप्शन डी निर्वात एवं गैस में। तो इसका जो सही आंसर है वह है गैस एवं द्रव्य में। ठीक है, तो संवहन द्वारा जो ऊष्मा का स्थानांतरण होता है वह होता है गैस और द्रव्य में। अब बात करें हम संवहन की। ठीक है, क्या यहाँ पूछा गया था कि संवहन द्वारा, अब ये संवहन होता क्या है। ठीक है, तो संवहन में क्या होता है कि जो संवहन की प्रक्रिया होती है इसमें पदार्थ के जो अणु होते हैं वह एक स्थान से दूसरे स्थान पर स्थानांतरित होते हैं। ठीक है, तो यह प्रक्रिया होती है गैस एवं द्रव्य में। अगर हम गैस को या द्रव को कुछ भी गर्म करें तो उसमें जो ऊर्जा का स्थानांतरण होगा कि उसमें एक अणु उसका दूसरे अणु दूसरी जगह चला जाएगा। ठीक है, तो इसका स्थानांतरण जो होगा वह होगा संवहन में। अगर हम आग पर पानी गर्म करते हैं, ठीक है, कोई भी बर्तन हमने लिया और उसमें हमने आग उसके नीचे जला के उसको पानी को गर्म किया, ठीक है, तो क्या होगा, जो नीचे पानी के अणु हैं वो गर्म हो गए कहाँ जाएंगे, ऊपर जाएंगे, और ऊपर के ठंडू ठंडे जो अणु हैं वो कहाँ आएंगे, वो नीचे की साइड आएंगे। तो यही होता है संवहन की क्रिया के द्वारा ऊर्जा का स्थानांतरण। और यह प्रक्रिया जो होती है वह होती है गैसों में और द्रवों में। आगे बढ़ेंगे कि कितना तापमान होने पर पाठ्यांक सेल्सियस और फ़ारेनहाइट तापमापियों में एक ही होंगे। ठीक है, उसका कहना यह यह है कि किस तापमान पर सेल्सियस और फ़ारेनहाइट तापमापियों में जो तापमान होगा वह एक ही होगा। ऑप्शन ए माइनस चालीस, ऑप्शन बी दो सौ बारह, ऑप्शन सी चालीस और ऑप्शन डी सौ। तो इसका जो सही आंसर है वह है माइनस चालीस। ठीक है, तो माइनस चालीस डिग्री एक ऐसा तापमान है, अगर हम इस तापमान पर देखें तो इस तापमान पर अगर हम सेल्सियस या फ़ारेनहाइट दोनों तापमापियों को देखें तो दोनों का पैमाना एक ही होगा, यानी दोनों एक ही होंगे। अब कैसे होंगे, एक सेल्सियस और फ़ारेनहाइट में एक सूत्र होता है, क्या होता है, सी अपॉन फाइव। सी हमने यहाँ सेल्सियस माना जाता है, कैल्सी सेल्सियस माना जाता है, तो सेल्सियस को फाइव से डिवाइड करें और फ़ारेनहाइट में से क्या करें, बत्तीस को माइनस करें, और भाग किसका लगाते हैं, भाग इसमें लगाते हैं नौ का। ठीक है, तो इस फॉर्मूले की सहायता से हम चेक करते हैं। अब इस F की जगह हम क्या रखेंगे, माइनस चालीस को रखेंगे। तो माइनस चालीस और माइनस बत्तीस दोनों माइनस के होंगे तो दोनों क्या हो जाएंगे, जुड़ जाएंगे, और कितना हो जाएगा, माइनस का बहत्तर, और भागे कितना रहेगा, नौ का। अगर हम इस नौ से बहत्तर को काटें तो आठ बार जाएगा हमारा, और जो इस पाँच का गुणा किस में हो जाएगा, इस आठ में हो जाएगा। तो C के बराबर क्या हो जाएगा, आठ गुणा पाँच करेंगे तो माइनस का चालीस। ठीक है, तो ऐसे इस सूत्र से पता करते हैं कि माइनस चालीस डिग्री पर चाहे वह सेल्सियस पैमाना हो चाहे वह फ़ारेनहाइट पैमाना हो, दोनों ही तापमापी क्या होंगे, एक होंगे। आगे बढ़ेंगे, अगला प्रश्न है कि एक स्वस्थ मनुष्य के शरीर का ताप कितना होता है। ठीक है, एक स्वस्थ अगर मनुष्य है तो उसके जो शरीर का ताप है वह लगभग कितना होगा। ऑप्शन ए सैंतीस डिग्री सेल्सियस, ऑप्शन बी सैंतीस degree Fahrenheit, option C अट्ठानवे डिग्री सेल्सियस और ऑप्शन डी अट्ठानवे पॉइंट पाँच अट्ठानवे पॉइंट चार डिग्री सेल्सियस। तो इसका जो सही आंसर है वह है कि सैंतीस डिग्री सेल्सियस। अगर कोई व्यक्ति है और अस्वस्थ है, ठीक है, स्वस्थ है, तो स्वस्थ मनुष्य के जो शरीर का ताप होता है वह होता है सैंतीस डिग्री सेल्सियस। अगर हम इसी में बात कर दें कि फ़ारेनहाइट में कितना होता है, ठीक है, यह तो सेल्सियस में दिया गया है सैंतीस डिग्री सेल्सियस। ठीक है, अगर हम इसकी फ़ारेनहाइट में बात करें तो यह होता है अट्ठानवे यानी अंठानबे दशमलव छः। कितना होता है, अंठानबे दशमलव छः फ़ारेनहाइट होता है फ़ारेनहाइट में। और अगर हम केल्विन में बात करें तो यही पैमाना होता है तीन सौ दस केल्विन। ठीक है, तो तीनों आपको याद रखना है। सेल्सियस में सैंतीस, फ़ारेनहाइट में अट्ठानवे पॉइंट छह और केल्विन में तीन सौ दस केल्विन। यह होता है स्वस्थ मनुष्य के शरीर का ताप। आगे बढ़ेंगे कि परम शून्य ताप क्या है। ठीक है, परम शून्य ताप क्या है ये हमें बताना है। ऑप्शन ए किसी भी तापमान पैमाने का आरंभिक बिंदु, ऑप्शन बी सैद्धांतिक रूप से न्यूनतम संभव तापमान, ऑप्शन सी वह तापमान जिस पर सभी द्रव्य पदार्थों के बाष्प जम जाते हैं, और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका क्या है, सही है। और ऑप्शन बी क्या है, ऑप्शन बी है कि सैद्धांतिक रूप से न्यूनतम संभव तापमान। तो जो भी सैद्धांतिक रूप से न्यूनतम संभव तापमान है वह कहलाता है परम शून्य ताप। ठीक है, और परम शून्य ताप से नीचे कोई भी तापमान नहीं होता है। अगर हम बात करें कि इस पे स्केल की बात करें तो अगर केल्विन में बात करेंगे तो वो होगा जीरो केल्विन, ठीक है। और अगर सेल्सियस में बात करेंगे तो वो होगा माइनस का दो सौ तिहत्तर पॉइंट पंद्रह, कितना, point one five degree Celsius. इस पर होगा यह परम शून्य ताप। और परम परम शून्य ताप पर क्या होता है कि जो आणविक ऊर्जा होती है वह शून्य हो जाती है, न्यूनतम हो जाती है। आगे बढ़ेंगे कि थर्मोस्टेट, ठीक है, क्या बताना है जो थर्मोस्टेट है वह यंत्र है जो, ठीक है, थर्मोस्टेट क्या कार्य करता है ये बताना है सीधा सीधा। ऑप्शन ए ऊष्मा को नापता है, ऑप्शन बी तापक्रम नापता है, ऑप्शन सी किसी निकाय का तापक्रम स्व नियंत्रित करता है और ऑप्शन डी किसी निकाय का दाब स्व नियंत्रित करता है। तो इसका जो सही आंसर है वह है कि किसी निकाय का तापमान स्व नियंत्रित करता है, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका सही है। तो थर्मोस्टेट वह प्रोसेस होती है जो किसी भी निकाय का जो तापमान है वह स्व नियंत्रित करता है। आगे बढ़ेंगे कि जब बर्फ पिघलती है तब क्या होता है, ठीक है, जब बर्फ पिघलती है तब क्या होता है। ऑप्शन ए आयतन बढ़ता है, ऑप्शन बी आयतन घटता है, ऑप्शन सी द्रव्यमान बढ़ता है और ऑप्शन डी द्रव्यमान घटता है। तो इसका जो सही आंसर है वह है कि आयतन घटता है, ठीक है। तो जब भी बर्फ जो होगी पिघलेगी तो उसका क्या होगा, उसका आयतन घटेगा, ठीक है। तो यह केवल बर्फ के साथ ही नहीं होता, जो ढला हुआ लोहा हो, बर्फ हो, पीतल हो या कोई और पदार्थ हो, तो उसमें क्या होता है कि जब यह ढलते हैं या गलते हैं तो यह अपने आयतन में क्या हो जाते हैं, सिकुड़ते हैं, ठीक है। जब यह आयतन में सिकुड़ते हैं तो यह अपने ही द्रव्य में क्या करते रहते हैं, तैरते रहते हैं। जैसे कि बर्फ हो, और अगर बर्फ पिघलती है तो बर्फ से जो पानी बनता है उसी के ऊपर वह क्या करती है, तैरती रहती है। इससे पता चलता है कि इसका आयतन क्या हो जाता है, घट जाता है। Thank you दोस्तों, इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।